Hello everyone, मेरा नाम Shourya Kant Sahu और आज मैं आपको बताऊंगा 5 tips for young badminton player. तो जो हमारा पहला टिप है वो है फोकस ऑन बेसिक्स। तो गाइज आपको अपने बेसिक्स पे काफ़ी फोकस करना होगा, वो आपका फुटवर्क हो गया, आपका टेक्निक हो गया, क्योंकि एक बार अगर हम गलत टेक्निक से शटल को मारना चालू करते हैं लंबे समय तक तो वो हमारी टेक्निक थोड़ी सी ख़राब हो जाती है। उसके बाद अगर हम नई टेक्निक भी सीखना चालू करें तो थोड़ा सा समय लगता है उस नई टेक्निक को अडॉप्ट करने के लिए एज़ कंपेयर टू अगर हम डायरेक्टली नई टेक्निक सीखें। तो गाइज कोशिश करें कि स्टार्टिंग से ही आप करेक्ट टेक्निक को फॉलो करें। साथ ही साथ आप फुटवर्क के लिए आप every day ten minutes of footwork कर सकते हो आफ्टर वार्म अप, और वीकली एक बार थर्टी टू वन आवर का फुटवर्क ट्रेनिंग कर सकते हो। साथ ही साथ वॉल प्रैक्टिस भी मैं बोलूँगा कि बिगनर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, every day like five to ten minutes of wall practice भी करें। सो गाइस जो हमारा सेकंड पॉइंट है वो है वॉच बैडमिंटन वीडियोस। तो जब भी हम बैडमिंटन मैच की वीडियो देखें तो हमें एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट के लिए तो देखना ही है, साथ ही साथ सीखने के लिए भी देखना है, क्योंकि जब हम जितना ज़्यादा मैच देखेंगे उतना ज़्यादा हमें खेलने को तरीका मिलेगा। साथ ही साथ हर प्लेयर की टेक्निक डिफरेंट होती है, प्लेइंग स्टाइल डिफरेंट होता है, शॉट सिलेक्शन अलग होता है, स्ट्रेटजीज अलग होती है। तो जो आप जो प्लेयर आपको लगता है कि आ, ये मेरे गेम को सूट कर रहा है, लाइक ये सब शॉट्स मुझे अडेप्ट करना चाहिए, तो डेफिनेटली आप इंप्लीमेंट करना चालू करें अपने गेम में, और साथ ही साथ आपको बेनिफिट भी काफ़ी देखने को मिलेगा। और मैं आपको खुद अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। जब मैंने बैडमिंटन खेलना स्टार्ट किया था फोर फाइव ईयर बैक, तो मैं भी काफ़ी सारे बैडमिंटन मैच के वीडियो अभी भी देखता हूँ और देखता था उस समय। तो एक चीज़ मुझे काफ़ी एक एक्सपीरियंस याद आ रहा है कि एक रैली थी सिंगल्स में, अगर आपका opponent maximum time cross court drop मार रहा है या कभी भी क्रॉस को ड्रॉप डाल रहा है, तो मैं देख रहा था मैक्सिमम टाइम प्लेयर लोग आके नेट पे कीप कर रहे थे। अब इसका रीज़न ये था कि क्रॉस कोर्ट जब उसको ट्रैवल करना पड़ता है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है और कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। और या अगर आपका अपोनेंट क्रॉस कोर्ट स्मैश मार रहा है तो आप उसे स्ट्रेट कीप करो तो उससे थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है उसे रिटर्न करने में। तो ऐसे सारी छोटी छोटी रैलीज हो गई, शॉट्स हो गए, ठीक है, उनके मूवमेंट हो गए, टेक्निक हो गई, तो ये सबको आपको थोड़ा सा देखना है और काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प होगी आपकी गेम में को इम्प्रूव करने के लिए। साथ ही साथ बैडमिंटन मैच की वीडियो देखने का भी डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल होता है, ठीक है। एंगल, जैसे मैं बताता हूँ कि जैसे यहाँ बैडमिंटन मैच चल रहा है तो मैक्सिमम टाइम कैमरा यहाँ लगे रहता है, तो हम वैसे देखते हैं। तो आप उसको एंगल को नीचे से भी देख सकते हो, ठीक है, साइड से भी देख सकते हो, नेट के आगे से भी देख सकते हो। तो ऐसे आपको डिफरेंट डिफरेंट प्लेयर के मूवमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ स्पीड का भी हमें काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिलता है यूट्यूब में। जब हम वीडियो देखते हैं तो इस आप वीडियो जो मैचेज है उसकी वीडियो को स्लो करके भी देख सकते हो, तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प होगा। सो गाइस जो मेरा थर्ड पॉइंट है वो है टूर्नामेंट के ऊपर। तो जितना ज़्यादा हो सके आपको टूर्नामेंट खेलना है, क्योंकि जब हम टूर्नामेंट खेलते हैं तो हमारे अंदर कहीं ना कहीं थोड़ा सा फियर रहता है, तो टूर्नामेंट हमारे फियर को वो ओवरकम करता है और साथ साथ हमें मोटिवेट भी करता है कि आगे प्रैक्टिस कंटिन्यू करने में, और साथ साथ हमारे लिए सेल्फ कॉन्फिडेंट भी लाता है। टूर्नामेंट का और एडवांटेज ये हो कि हमें डिफरेंट डिफरेंट प्लेयर के साथ खेलने को मिलता है, तो हमारी उनकी जो प्लेइंग स्टाइल है वो सबकी अलग अलग होती है। साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट बैडमिंटन कोर्ट में खेलना पड़ता है तो वहाँ की शटल फ्लाइट अलग होती है, ठीक है, टेम्परेचर अलग होता है। तो ऐसे बहुत सारे एडवांटेज हमें देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ जो हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस है जो टूर्नामेंट खेलने का, वो भी हमें बहुत ज़्यादा बढ़ता है।
और एक और चीज़ हो जाती है कि टूर्नामेंट में हम देखते हैं कि हमारी जो क्या क्या मिस्टेक हो रही है, जो हमारी जब प्रैक्टिस करते हैं तो वो नहीं होती, लेकिन जब हम टूर्नामेंट खेलने जाते हैं तो कहीं ना कहीं वो थोड़ी सी मिस्टेक अलग ही टाइप की होती है। तो वो आपको कहीं ना कहीं ध्यान रखना है जो मिस्टेक हुई है, और जब आप प्रैक्टिस करो तो उसे इंप्रूव करने की कोशिश करना है। सो गाइस जो मेरा फोर्थ पॉइंट है वो है विनिंग एंड लूजिंग के ऊपर। तो winning and losing is a part of game. तो कभी भी हम जब बैडमिंटन मैच खेलते हैं तो ऑब्वियसली उसके दो आउटकम रहते हैं, या तो हम मैच जीतते हैं या तो हम मैच हारते हैं, यहाँ ड्रॉ होने का ऑप्शन नहीं है। तो क्या यहाँ मेरे हिसाब से विनिंग एंड लूजिंग नहीं होता, विनिंग एंड लर्निंग होता है। तो जब हम कोई बैडमिंटन मैच हारते हैं तो हमें सीखने को बहुत मिलता है। साथ ही साथ आपको जब आप कोई मैच हार रहे हो तो आपको यहाँ देखना पड़ेगा कि आप कहाँ हार रहे, क्यों हार रहे, कैसे हार रहे। और जब आप प्रैक्टिस करो तो ये सब चीज़ को जो आप मिस्टेक कर रहे हो मैच में, वो सब चीज़ को इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करें। साथ साथ आप अपने बैडमिंटन फ्रेंड्स, कोचेस का भी हेल्प ले सकते हो अपने वीकनेसेस को ओवरकम करने के लिए। सो गाइस जो मेरा फिफ्थ पॉइंट है वो है थिंक एंड प्ले के ऊपर है। तो जब भी आप बैडमिंटन प्रैक्टिस कर रहे हो या गेम खेल रहे हो तो आपको सोच के खेलना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप रैंडमली ऐसे खेल नहीं सकते। साथ साथ जब आप मैच खेल रहे हो तो आपको अपोनेंट की पोजीशन को एंटिसिपेट करना पड़ता है या पोजीशन को थोड़ा सा मूवमेंट को देखिए, उसके उसके बाद फिर अपना शॉट सिलेक्शन कीजिए। या जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो प्रैक्टिस के टाइम जब आप मल्टी शटल ट्रेनिंग कर रहे हो तो शटल आप रैंडमली आके कहीं भी हिट नहीं कर सकते, ठीक है। आपको शटल की पोजिशन के हिसाब से और अपनी पोजिशन के हिसाब से शॉट सिलेक्शन करोगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। और साथ ही साथ मैं इवन खुद स्टार्टिंग में उतना ज़्यादा लाइक थिंकिंग एंड प्लेइंग नहीं करता था, रैंडमली शटल को हिटिंग एंड ऑल करता था। लेकिन उसके बाद मुझे मेरे कोचेज़ ने बताया कि सोचना और मेरे फ्रेंड्स ने भी बताया कि सोच के खेलना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है बैडमिंटन में, आप रैंडमली ऐसे खेल नहीं सकते। साथ ही साथ जो मेरा सिक्स पॉइंट है वो मैं आपको एक बोनस देता हूँ, वो है how to become a badminton player. में मैं बहुत सारे पॉइंट्स बताऊँ, बहुत सारी चीज़ें भी शेयर कराऊँ, तो वो वीडियो को भी आप डेफिनेटली देखिए, मैं यहाँ दे दूँगा, आप क्लिक करके देख सकते हो। सो गाइस ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।
Fearless.